Girish Billore official podcast channel पर आप सभी का स्वागत है। आज का पॉडकास्ट ईश्वर और मनुष्य के बीच के अंतर संबंधों की एक संक्षिप्त कोशिश है। मैं उन्नति तिवारी, Girish Billore मुकुल द्वारा लिखित स्क्रिप्ट के साथ उपस्थित हूँ। नियति अगर आपके जीवन से कुछ छीनती है तो चार गुना वापस करती है। एक बार माँ ने कहा था, खोटे सिक्के को भी संभाल के रखो, या कभी भी काम आ सकता है। किसी की भी जिंदगी पूरी तरह से अनुपयोगी हो ही नहीं सकती। क्या कभी आपने सोचा है कि जीवन चुनौतियां पूर्ण होता है? जीवन की चुनौतियों का सामना हमें स्वयं करना होता है। आज हम एक ऐसी महिला की कहानी सुनाने जा रहे हैं जो दुनिया के लिए एक मिसाल बन गई। उनके साथ हम उन लोगों का जिक्र भी करेंगे जो सीमित साधनों में असीमित प्रयास करके सफल हो गए। विश्वास कीजिए, यदि हम घोर निराशा के अंधेरे में होते हैं तो चुनौतियों का सामना नहीं कर सकते। सबसे पहले हमें आशावादी बनना पड़ेगा, जैसे हेलेन केलर के माता-पिता ने खुद को आशावादी बनाकर रखा। आप जानते ही होंगे हेलेन केलर के बारे में, जिसकी कहानी सुनकर कई लोगों ने अपने आप में सकारात्मक बदलाव कर लिए। पूरी तरह से क्षमताहीन था हेलेन केलर का शरीर। वे देख नहीं सकती थी, सुन नहीं सकती थी और तो और बोल भी नहीं सकती थी। पर क्या हुआ कि वे विश्व के लिए एक प्रेरक और अमेरिका के लिए बहुमूल्य सिद्ध हो गए। 27 जून 1880 से लेकर 1 जून 1968 तक उन्होंने दुनिया को इतना कुछ समझा दिया जो हजारों लोग मिलकर समाज को नहीं समझा पाते। United States of America, Tuscumbia, Alabama में जन्म लेने वाली हेलेन केलर जन्म के 19 महीनों के बाद ही सुनने, बोलने और देखने की शक्ति खो देती हैं। हेलेन केलर और Louis brail की कहानी भी समांतर रूप से लगभग ऐसी ही है। हेलेन केलर के अलावा Louis brail देख नहीं सकते थे। उन्होंने ब्रेल लिपि का विकास किया और दुनिया भर के नेत्र दिव्यांगों को ब्रेल लिपि का अनुपम उपहार दे दिया। नियति किसी से भी कुछ भी छीनती है तो उसे कई गुना अधिक वापस भी करती है। हेलेन केलर, Louis brail आदि से जितना भी छीना था नियति ने, उसने कई गुना अधिक वापस भी किया। विश्व के लिए हेलेन केलर ने जो प्रतिमान स्थापित कर दिया, उन्हें देखकर लगता है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यूं ही नहीं समृद्ध हुआ है। विश्वास कीजिए, जब भी किसी हताश जिंदगी को कोई रास्ता नहीं मिला, वहीं से हताश जिंदगी के लिए नए रास्ते खुलने लगते हैं। उन्हीं अपरिचित रास्तों पर चलकर लोग वहां पहुंच जाते हैं जहां नियति ने बिखरी जिंदगियों को पुनर्निर्माण के ऐसे ऐसे संसाधन दिए जो बड़े कीर्तिमान स्थापित करने में महत्वपूर्ण बन गए।
मुझे याद आ रहा है, एक बार एक माँ अपने बच्चे को लेकर मेरे संस्थान में आई थी। बच्चा दिव्यांग था। बच्चा दुनिया को जानना चाह रहा था, परंतु माँ की आंखों में आंसू थे। माँ आखिर माँ होती है। करुणा से सराबोर माँ ने कहा, ईश्वर ने किसी जन्म का दंड दिया है मुझे। माँ के इस वाक्य को सुनकर मुझे लगा कि वह ईश्वर पर आस्था रखने वाली माँ है। उसकी मनोदशा देखकर मैंने उसे हेलेन केलर के जीवन के बारे में बताया और यह भी बताया कि आप जिस ईश्वर पर आस्था रखती हैं वही ईश्वर रास्ते बनाता है, वह किसी को दंड नहीं देता। अगर ईश्वर कठोर होता तो हेलेन केलर के माता-पिता को एनी सलिवान जैसी टीचर नहीं मिलती। ईश्वर की कृपा ने सूरदास को स्थापित कर दिया। उसी ईश्वर ने नेत्र दिव्यांग संत रामभद्राचार्य जी को संपूर्ण वेदों और शास्त्रों का अध्ययन करा दिया। इतना ही नहीं, Nic Bijucic नाम के व्यक्ति के चर्च तक पहुंचने के लिए दोनों पैर नहीं थे, ना ही उनके पास प्रार्थना करने के लिए दो हाथ थे। फिर भी वह दुनिया को ईश्वर के अस्तित्व का प्रमाण दे रहा है। ईश्वर ना तो धोखेबाज है ना ही निष्ठुर। अगर ऐसा होता तो दुनिया के महान वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंग्स को ईश्वर दुनिया में भेजता ही नहीं। आपका दुख तो बहुत थोड़ा सा है, आपका बेटा तो जरा ऊंचा सुनता है, उनका क्या जिनके बच्चों की स्थिति आपके बच्चे से भी ज्यादा दयनीय है। दिव्यांग बालक की माँ जब अंकित कहार से मिली तब उन्हें पक्का विश्वास हो गया कि ईश्वर धोखेबाज और निष्ठुर नहीं है। अगर ईश्वर धोखेबाज होता तो अंकित कहार जैसा बच्चा जिसके शरीर में निरंतर कंपन बना रहता है, वह मूर्ति कला और चित्रकला कैसे कर पाता? कैसे वह जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स के स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा बन पाता? अपने गीतों से मंत्रमुग्ध कर देने वाली नेत्र दिव्यांग सखी जैन, अंजलि, बालश्री विजेता संत लाल पाठक पूरे उत्साह के साथ भारत के विकास में कैसे सहयोगी हो पाते? अंततः बच्चे की मां को यह विश्वास हो गया कि ईश्वर ना तो निर्दयी है और ना ही धोखेबाज। जीवन कभी भी सीधी रेखा पर नहीं चलता। हर एक जीवन को अगर हम एक रेखा मान लें तो उसे सरल रेखा के रूप में हम कभी नहीं देखेंगे। जीवन एक ग्राफ है, कभी ऊपर तो कभी नीचे, और यही मज़ेदार बात है जीवन की। बुद्ध ने जीवन के इस ग्राफ को देखकर महान व्रत ले लिया। कर्ण सोचता था कि वह दुनिया का सबसे दुखी व्यक्ति है। यह विचार उसने श्री कृष्ण के समक्ष व्यक्त भी किया। जब कृष्ण के समक्ष उसने अपना विचार रखा तब कृष्ण फूट पड़े और बोले, प्रिय कर्ण, मेरा जन्म तो कारागार में हुआ है। जन्म लेते ही मुझे भी तुम्हारी तरह मां से जुदा होना पड़ा। मां के जीवित रहने के बावजूद मुझे दूसरी मां के साथ रहना पड़ा। सच है, दुख ना तो छोटा होता है ना ही बड़ा होता है। एक दूसरों के दुखों और सुखों के बीच प्रतियोगिता नहीं की जा सकती। इन दुखों पर विजय पाने के लिए या तो कृष्ण बनना पड़ता है या फिर बुद्ध।
आपको यह पॉडकास्ट कैसा लगा? कमेंट करके ज़रूर बताएं।